सब्सक्राइब कीजिए health touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, health touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज जो हम औषधि के बारे में बताने वाले हैं उसका नाम है Mehmudgar Bati और ये बैद्यनाथ कंपनी की तरफ से आने वाली औषधि है। आज हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, कैसे आप इसका प्रयोग करेंगे, क्या इसका कंपोजिशन है, क्या इसका प्राइस है, ये सभी बातें आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो में बने रहिए और देखते रहिए health touch. तो जैसा कि आप देख सकते हैं 40 टैबलेट की पैकिंग में आता है। बैद्यनाथ कंपनी की तरफ से आने वाली औषधि है। काफ़ी अच्छी औषधि आती है बैद्यनाथ कंपनी की। और अगर इसकी अभी प्राइस की बात करें, जो फ़िलहाल का भी इसका प्राइस सैंतीस रुपये है, जो समय के अनुसार कम या ज़्यादा हो सकता है। तो जैसा कि इस पर लिखा हुआ भी है, प्रमेह रोगों की ये अच्छी दवा है, लेकिन ये शॉर्ट में लिखा है, हम आपको इसके विस्तार से बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, इसका जो कंपोजिशन है, जौन सी औषधियाँ इसमें मिक्स होती हैं इसको बनाने के लिए, उसमें सबसे पहली औषधि है रसौत, इसमें है विडंग नमक, देवदारू, बेलगिरी, गोखरू, अनारदाना, चिरायता, पीपला मूल, सौंठ, मिर्च, पीपल, हरड़, बहड़ा, आंवला, निशोत, इन सभी औषधियों के मिश्रण से इसको बनाया जाता है। सबसे पहले इनको जो है कूट पीस कर छान लिया जाता है। उसके बाद इसमें जो है लोह भस्म मिलाई जाती है और शुद्ध गूगल भी इसमें मिलाया जाता है। इन सभी को जो है कूट पीस कर तैयार करने के बाद शुद्ध गूगल में इसको मिला करके तीन तीन रत्ती की गोलियां बनाई जाती है। तो ये इसका banane ka tarika है। तो चलिए जान लेते हैं इसके गुणों के बारे में। दोस्तों, इसका जो प्रयोग है इस ये Mehmudgar Bati का, तो ये औषधि एक प्रकार से प्रमेह रोगों की बहुत ही अच्छी औषधि है। जितने भी प्रकार के प्रमेह होते हैं उन सभी में ये प्रयोग की जा सकती है। प्रमेह को जो है यूनानी में जिरयान भी बोलते हैं, जिसमें जो है शरीर से पेशाब के साथ धातु निकलती है या वीर्य निकलता है, और पेशाब के साथ तो निकलता ही है, साथ साथ उसको स्वपन दोष में या फिर किसी भी अन्य किसी कारण से जो है वीर्य पतन होता रहता है। तो ऐसी स्थिति में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। मूत्र संबंधित सभी रोगों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये मूत्र से संबंधित सभी समस्याओं को नष्ट करता है। इसके अलावा जो ये औषधि है ये कमला रोगों में बहुत अच्छा काम करती है, पांडु रोगों में बहुत अच्छा काम करती है, धातु के जितने भी विकार हैं उन सभी में ये काम करती है। इसके अलावा ये धातुगत जो ज्वर होता है उसमें भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग है। रक्तपित्त ग्रहणी जैसे रोगों को भी ये नष्ट करती है।
आम दोष को नष्ट करती है, अग्निमाग को नष्ट करती है, अरुचि में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इन सभी रोगों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आप इसको चिकित्सक की देखरेख में अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आप ले पाएंगे। इसकी जो मात्रा की बात करें तो इसको एक एक गोली सुबह और शाम जो है ताज़े जल के साथ लेना होता है, या फिर आप इसको बकरी के दूध के साथ भी ले सकते हैं। ये इसका लेने का तरीका है। इसके संबंध में अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ऐसी और जानकारी देखते रहने के लिए।
आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी आपको देते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।